लो दोस्तों माई नेमी जेडेन यूर वाचिंग जेडेन आक्षपॉर्ट सो लेस्ट स्टाड़ विद वेस्टिंग अनिमोर टाइम हम बात करने वाले हैं क्या सिवा इन उस प्रकार एक रुपए या एक पहसे या दस पहसे पर पहुंच सकता है या फिर नहीं उसके बारे मे यहां पर हमारे सामने वाचिंग हो चुकिया मतलब 10,00,00,0,07 लॉस देखने को मिल रहे है मतलब ना प्रॉफिट है ना लोस है सिरीज है हमारी लगबग 6 वाली टच करने आस पास है जहां से ग्राफ स्टार्ट हुए अरांट वहीं पर खतम हो रहा है निल्चे अगर थोड स्टार्ट के लिए काफी ज्यादा अच्छी होती है मार्केट कैप है लगबग 1.17 परसेंटेज मतलब मार्केट रहेंक हमारी वापस उधर भी सकती है येश्टिडे का चेंज है साड़े चैपर से लगबग 80 परसेंट नीची चला गया है अब यहीं पर में कहानी तो यहां पर उसके पास ना सिबा स्वाप था ना कोई ज्यादा एक्सचेंजेश थे ना इसके पास रॉबिन हूर था ना इटोर था ना इनकी लगबग नूज थी ना कोई बहुत बड़े-बड़े देचेंटरलाइज थे ना कोई स्वाप वगईर था कुस भी इसके पास पाली सीरीज को तो टच कर सकता है अगर वापस शुरुवाती दौर पर आ जाए क्योंकि अगर आपको पता हो नहीं पता हो तो बता दू जब बात चल रही थी लगबग मैं की लगबग जनवरी फरवरी मैं की बात चल रही थी लगबग ओल्डर ट्राइम हाई पर था हमारा लगबग बिटकोईन की बात की जाए 46 लाग पर तो मैंने भी देखा है लगबग अराउंड 42 लाग 46 लाग देखा है उसके बाद में बिटकोईन टूटा है और उस टाइम लगबग यह है इसकी नौर्मल स्थदी शीवा की थी तो यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट होता है कि अगर बिटकोईन वापस अभी का डबल हो जाए लगबग अभी लगबग 22 लाग चल रहा है अगर इसका डबल हो मनदब 56 लाग लेकिन हम 56 लाग नहीं 46 लाग मानकर चल रहे है 46 लाग मानकर चले तो यहाँ पर मात्र बिटकोईन की वज़े साई हमारा percentage है वो काफी ज़दा gain हो सकता है मात्र Bitcoin पर depend हो तो और Bitcoin का बढ़ना लगबग मेरे हिसाब सकता है हो सकता है क्योंकि जो future हमें देख सकता है bright future है cryptocurrencies का लगबग हर जगह सोर सरावा चल रहा है about the cryptocurrency तो आपके सामने पहला पचास लाग को cross करता है Bitcoin तो मेरे इसाब से वापस यह है series हमें normally देखने को मिलेगी इसके बाद में दूसरा हमारे सामने point है कि उस time उसके पास कुछ नहीं था अब हमारे पास हमारा खुद का decentralized exchange है सिवा स्वाब जो 270 में से 260 exchanges को हराकर एक दिन में तसवी रैंक पर पहुंचा है यह बढ़िया बात है या नहीं खुद comment down करके जरूर बताना में जो भी point होते है बिना किसी यू नहीं है कि confusion हो या फिर उसमें कोई दिक्कत हो या फिर उसमें जो भी है एकदम सटिक चीजी यहां पर बताने जा रहा हूँ जहां पर पहला हमने clear कर लिया है कि एगर bitcoin वापस इस स्थी पर आता है तो बिना swap के भी हमारा यह है all the time high 28.92 को टच करने वाली ताकत रखता है पहला point दूसरा point हो गया Siba swap आ गया है मतलब Siba के पास में अब fund बहुत ज़्यादा आ गया दूसरा point तीसरा है कि around 50 trillion तक staking हो चुकी है मतलब 50 trillion तो coins लोग ही हो चुके है मातर 3 दिन के भीतर बात की जाए 2020 की तो मातर मान लीजिए 50% coin लोग हो गये अब जिसको नहीं समझा है वापस से चीज़े सुन सकते हैं कि जैसे मान लीजिए Siba swap जब नहीं था तो भी हमारा यहाँ पर price इतना तो टच किया ही था अब Siba swap आ गया है decentralized exchange खुद का है मतलब Siba के पास fund तो अब full है देखा जाए तो fund की तो अब कमी ही नहीं है और 50 trillion यहाँ पर lock हो चुके हैं 2021 के end तक बात कीज़े मान लीजिए 50% coin यहाँ पर lock हो गए तो हम देख पा रहे होंगे कि 50% selling तो हमारी यहीं पर खत्म क्योंकि selling के लिए Siba चाहिए तो Siba तो हमने stake कर दिए तो Siba का जो reward मिलेगा कोई भी नहीं चाहेगा कि उसको sell करके वापस मैं से यहाँ पर loss में आओं तो यहाँ पर लगबख सही चाहेंगे कि Siba को lock कर रहने दिये जाए लगबख 6-7 महीने रहे हैं एक साल रहे हैं तो और भी रहने दिये जाए क्या पड़ा है हमें पैसा की त से बड़े 2-3 exchanges पर और लिश्टिंग होता है तो हमारे सामने 1-0 इस से हड सकता है मतलब यहाँ पर एक पैसे वाली सीरीज यहाँ पर हमारे सामने touch हो सकती है और लगबख 2-22 या 23 की बात की जाए तो मैं यह तुक्के नहीं मार रहा हूं कि केवल 2020 के end से पहले एक पैसे हो इसके बाद में देख सकते हैं इसके कुछ और भी प्रोजेक्स होता है जैसे वर्जन वी इसका रोड में पाया था वर्जन 2 आया था उसमें काफी चीजें ऐसी लिखी वी है जो लगबख किसी भी कॉइन के लिए काफी ज़्यादा बढ़िया होती है उसके बाद में जो हम है अराउंड यहां पर मेरे साब से डेड़ मिलियन तक हो सकते हैं जैसा मैं मानू तो क्योंकि एक साल की बात की जाए तो हमारे सामने लगबख देख सकते हैं पांच लाक से उपर हो जगए है मतलब लगबख 6 लाक सवा 6 लाक हो चुके हैं स्टेक होल्डर की अगर साथ में बात की जाए तो वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है मैं मान रहा हूं लेकिन जो भी बाते हैं वो तो एकदम सपष्ट में बता रहा हूं कि जो जो चीज़े यहां पर होनी चाहिए तो हमारा सबसे पहला मैंने पोइंट बता दिया दूसरा मैंने पोइंट बता दिया तीसरा स्टेकिंग का पोइंट बता दिया चोथी बात है हमारे सामने जो सीबा पर नए टोकन रिलीज होंगे जैसे भी कोई नए टोकन रिलीज होगा तो लोग अ हमें reward मिलने वाले हैं उसकी वज़े से सीवा को बहुत जादा फाइदा होगा हम केवल यह सोचता है कि इनसे फाइदा हमें होता है नहीं जैसे मान लीजिए कोई भी bank है ठीक है bank से मेरे पास मान लीजिए fund आया अब मेंको fund वहाँ पर मेंको मान लीजिए कोई दूसरी company को transfer कर है केवल यहाँ पर पड़े हैं तो उनका profit हमें कौन निकाल कर देखा ना आप देंगे ना में दूँँगा ना कोई और company देगी तो simple सी बात है कि शिवा का परेज में आसानी से मान सकता हूं कि लगबग एक पैसा की series को touch कर पाना इसके लिए मेरे हिसाब से अच्छा हो सकत है अगर यहाँ एक पैसा भी टच करता है तो जिन लोगों की पास 100 करोड 500 करोड 200 लाग 10 लाग 20 लाग जितने भी कोई है उनकी value कितनी skyrocket होती दिखाई देगी उन सभी को पता है तो हमारे पास में यह लगबग 5-6 point है इनके आधार पर मैंने यहाँ पर बता दिया है कि तीसरा हमारे सामने होगा selling बहुत कम हो गई चोथा हमारे सामने हो गया bonn वगेरा की lease वगेरा की जो भी नए tokens है उनकी वज़े से हमारे जो फास जो fund है बहुत ज्यादा हो गया पांचवा हो गया जो भी नए token है शिवा के fan होंगे तो चाहेंगे कि सिवा swap से खरीदें तो हमारे पास में हो गया और चटा पॉइंट हो गया सिवा स्वाप मातर तीन दिन के अंदर लगबग दो सो साथ है स्वाप को हराकर दसवी रैंक पर पहुंचा है डी बैंक में तो हमारे लिए बढ़िया बात है इस सारे अभी तक पॉइंट पड़े हैं एक दो किलियर हुए तो दीरे-दीरे रॉबिन हुट लिस्टिंग कोईन बेस पर जो भी इभी मामला चल रहा है वह साफ हो जाए उसके बाद में बाइनस पर भी मान लीजिए सौटेज की वज़ेस थोड़ा बड़ा दिया जाए या वजीर एक्स कभी यह तो नहीं चाहिएगा ना कि हमारे जो को फंड है भी तक ऐसे पड़े रहे हैं या फिर शीबा है विड्रॉल स्टार्ट करें कभी तो अपनी जो भी सर्विस है उसको क्वालिटी को बहतर करेगा तो मैं भी शीबा को वापस से अडॉप्ट करूंगा सौरी वजीर एक्स को अडॉप्ट करूंगा क्योंकि मैंने 2022-23 तक एक वैसा या उससे पहले या उससे थोड़ा बाद में भी आ सकता यह मेरी केवल प्रेडिक्शन है मैं कोई बहुत बड़े अलहार पर नहीं कह रहा हूं लेकिन जो भी पॉइंट्स है मैंने यहां पर क्लियर कर दी है वीडियो कर थोड़ा भी इंफॉर्मेटिव ल बादा में भी आड बाद हूं हुर्मेट बाद हुर्मेटर टॉर्मेट्ड systems in hot water